दोस्तों, आज हम सीखने वाले हैं सर्कल में design कैसे बना सकते हैं और उसे किस तरीके से बनाना चाहिए। सबसे पहले सर्कल बना के लेना है। उसमें जगह जगह पर हमें ज्योमेट्रिकल फॉर्म जो है उनकी रचना करनी है। अभी हम सबसे पहले ट्रायंगल बना रहे हैं। अब यहाँ पर अनइक्वल सर्कल बना के लेना है। सर्कल बनाते समय उसका प्रॉपर प्लेसिंग हमें देखना है। प्लेसिंग इसलिए देखना होता है कि जो हम पार्ट डिवाइडेशन कर रहे हैं वो सही तरीके से हो रहा है या नहीं। बहुत ही छोटे या बहुत ही बड़े पार्ट उसमें नहीं होने चाहिए। ओवरलैपिंग होना ज़रूरी होता है। एक दूसरे पे पार्ट्स का ओवरलैपिंग होने से जो रचना होती है वो एक अच्छे तरीके से तैयार होती है। इसी तरह जो रिदमिक लाइन है, जहाँ पर बड़े पार्ट होते हैं, उन बड़े पार्ट्स को अच्छे से डिवाइड करने के लिए हम रिदमिक लाइन का अच्छे तरीके से उपयोग कर सकते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं कलरिंग की तरफ, जहाँ पर हमें टिंट एंड शेड्स का उपयोग करना है। वाइट कलर में कोई भी एक कलर लेकर हम उससे टिंट, अलग अलग जो टिंट है वो बना सकते हैं। काफ़ी अच्छा इफेक्ट हम design में ला सकते हैं। इसी तरह कलर देते समय हमें ध्यान रखना है कि एक्यूरेसी ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात होती है जब हम design कलर करते हैं। जो रचना हमने की है और जहाँ जहाँ पर उसका जो पार्ट है तो कलर करते समय उससे बाहर कलर नहीं जाना चाहिए, कलर प्लेन आना चाहिए। इन सब चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ही ज़रूरी होता है और उसी से जो design होती है ये design की सुंदरता बनती है।
और इसीलिए कलर करते समय हमें ब्रश को ठीक से चलाना होता है, उसे ठीक से हैंडल करना होता है। ब्रश पे अगर कहीं पे कलर लगा है तो उसे क्लीन करके उसे यूज़ करना है, जिससे अपने हाथों को कलर ना लगे और अपना गलती से भी अपना ये जो पेपर है ये पेपर ख़राब ना हो, क्योंकि पेपर का क्लीनिनेस ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट बात होती है design में। design का जो प्रेजेंटेशन है, प्रेजेंटेशन के लिए ये सब चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी होता है। इसी तरह हम जब कलर करते समय, टिंट बनाते समय धीरे धीरे डार्क कलर कलर की तरफ हमें आगे बढ़ना होता है। एक कलर से अलग अलग टिंट बनाने के बाद जो दूसरा हमने कलर लिया है उस कलर के भी टिंट हमें बना के बैलेंस करते हुए उसे कलर करते जाना है।
टिंट का अंतिम कलरिंग होने के बाद फिर पैलेट में ओरिजिनल कलर लेकर उसमें थोड़ा ब्लैक कलर मिक्स करके हम शेड्स बना सकते हैं। अब यहाँ पर हमने शेड्स का यूज़ कलर के लिए करना शुरू किया है। जैसे जैसे ब्लैक कलर का परसेंटेज हम बढ़ाते जाते हैं, वैसे वैसे हमें शेड्स के भी बहुत सारे वेरिएशंस मिलते हैं और इन्हीं डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशन का उपयोग हमें अपने design में करना होता है। टिंट के पास में शेड्स यूज़ करने के बाद उसका जो इफ़ेक्ट होता है, ब्राइटनेस होता है, ये और बढ़ जाता है। कॉन्ट्रास्ट तैयार होने के कारण दो कलर में जो डिफरेंस होता है वो ज़्यादा उठ के आता है, जिससे design की सुंदरता और भी ज़्यादा अच्छी दिखाई देती है। शेड्स का भी बैलेंस करते समय हमें आमने सामने ट्रायंगुलर शेप में ऐसे अलग अलग तरीके से बैलेंस उसका क्रिएट कर सकते हैं, जिससे design की जो सुंदरता है, फिनिशिंग है, वो और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से बनती जाए। हर कलर देते समय उसकी एक्यूरेसी, उसका शेप्स मेंटेन रहना बहुत ही ज़रूरी होता है। आखिरी समय तक हमने जो ज्योमेट्रिकल शेप बनाया हुआ है, नेचुरल शेप बनाया हुआ है, उन सभी को कलर करते समय उसके डायग्राम में कोई भी डिफरेंस तैयार ना हो, इसका ख्याल रखना होता है। design में कलर करते समय कहीं भी वाइट कलर या पेपर रहना नहीं चाहिए, इसका भी हमें अच्छे तरीके से ध्यान रखना ज़रूरी होता है। और जितने अच्छे तरीके से ध्यान देकर हम design बनाएंगे उतने ज़्यादा अच्छे मार्क्स उस सब्जेक्ट में हमें मिल सकते हैं। और इस तरह अगर आप design बनाते हैं तो डेफिनेटली आपको design में ए ग्रेड मिल सकता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस आपको मिलने के लिए बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। आप सभी को एग्ज़ाम के लिए ऑल the best. फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।